नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और उसे ऑल पे कर दें ताकि सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको। हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? Welcome back to Dwivedi classes Prayagraj. Myself Sushil Dwivedi. बच्चों, कल की क्लास में हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.3 फिनिश किया था, तो आज बारी है एक्सरसाइज 1.4 की। आशा करता हूँ आप लोगों ने बहुत अच्छे से उसको समझ लिया होगा और आज की एक्सरसाइज भी अच्छे से आपको समझना है, ठीक है। उसके लिए ज़रूरी है कि वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। कोई भी कंफ्यूजन हो, परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो, अच्छा लगे तो भी बताया करो, ठीक है। तो बच्चों, एक्सरसाइज 1.4 शुरू करूं उससे पहले यहाँ पर दो तीन थ्योरम दी हुई हैं जिनका कि केवल स्टेटमेंट ही काम का है और कुछ उसमें विशेष अलग से कुछ नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले थ्योरम 1.5 क्या कहती है? Let x be a rational number whose decimal expansion terminates, then x can be expressed in the form of p by q, where p and q are coprime. अब बच्चों, कोप्राइम क्या है मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि ऐसे दो नंबर या ऐसे पेयर जिनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता उन्हें हम कोप्राइम कहते हैं, ठीक है। And the prime factorization of q is <coughs> of the form two to power m, five to power m, where m n are non negative integer, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा स्टेटमेंट है बच्चों, समझ लीजिए। कह रहा है एक्स कोई रेशनल नंबर है जिसका एक्सपेंशन टर्मिनेट, एक्चुअली बच्चों टर्मिनेट होने का मतलब ये है कि कोई अगर रेशनल नंबर है उसको हम डिवाइड करें डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर को, तो कैंसिल होकर के रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए तो उसे हम टर्मिनेट कहते हैं, ठीक है। तो अब अगर रेशनल नंबर है तो पी बाई क्यू के फॉर्म का होगा, और पी क्यू क्या है, कोप्राइम है, पहले भी बता चुका हूँ। और इसका जो प्राइम फैक्टर होगा क्यू का, अब बच्चों देखिए जैसे ये है पी अपॉन क्यू, ठीक है। वैसे भी हम लोग कहते हैं कि रेशनल नंबर किसे कहते हैं, a number which can be represented in the form of p by q where q is not equal to zero, है ना, आर कॉल्ड rational numbers. अब यहाँ पे टर्मिनेट का क्या मतलब है बच्चों? टर्मिनेट का मैंने क्या बताया, अगर q से p को डिवाइड करूं तो कितनी बार में भी जाके यहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए तो उनको हम क्या कहते हैं बच्चों, टर्मिनेट, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि ये जो q है, q क्या है यहाँ पे, डिनोमिनेटर है, इसका जो प्राइम फैक्टर होगा वो two to power m into five to power n type का होगा। अब आप सोच रहे होंगे इससे क्या मतलब समझा जाए। देखिए सबसे पहली बात तो आप ये समझिए, ये जो एम और एन है नॉन नेगेटिव है, यानी कि माइनस में नहीं हो सकते, ठीक है। और यहाँ ये कहना चाह रहा है, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ। सपोज ये है वन बाई एट, तो इसे हम क्या करेंगे, one by two to power three लिख सकते हैं, है ना। अब फाइव नहीं है तो फाइव टू पावर ज़ीरो भी लिख सकते हैं, क्योंकि किसी भी नंबर की अगर पावर ज़ीरो हो तो वैल्यू क्या होती है उसकी, वन होती है। सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम उसे two to power m into five to power n type का दिखाना चाहें तो ऐसे दिखा सकते हैं। इनडायरेक्टली आप एक लाइन में इसका मतलब समझिए क्या कहना चाहता है। ये बस इतना कहना चाह रहा है कि जो रेशनल नंबर है वो टर्मिनेट करेगा पी बाई क्यू के फॉर्म का है, तब जब इस क्यू का हम फैक्टर करें और वो टू और फाइव के फैक्टर में आए। ये एम और एन होने का क्या मतलब है बच्चों, इसकी जगह कोई भी नंबर हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, सेवन हो सकता है, नाइन हो सकता है, व्हाटएवर, ठीक है। बात सिर्फ इतनी सी है कि ये जो क्यू है ना, इसके फैक्टर में केवल टू और फाइव आना चाहिए, उसके अलावा कुछ भी नहीं आना चाहिए, तो निश्चित रूप से वो टर्मिनेट करेगा, ठीक है। आई बात समझ में इस थ्योरम का स्टेटमेंट। अब थोड़ा सा टर्मिनेट की बात हुई है तो मैं कुछ बातें और भी क्लियर कर दूं आपको। बच्चों, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा कि कोई नंबर रेशनल कब होता है। हम्म, इसके दो केस हैं। क्या? जब ये टर्मिनेटिंग हो, ठीक है, और टर्मिनेट कब होता है अभी मैंने बताया था। दूसरा क्या है, ये नॉन टर्मिनेटिंग हो। अब आप कहोगे कि टर्मिनेटिंग भी है और नॉन टर्मिनेटिंग भी, भाई आगे भी तो देखो, नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीटिंग हो, ठीक है, रिपीटिंग या इसी को हम रिकरिंग कहते हैं। हम्म, कहने का मतलब बड़ा साफ सा है कि रेशनल नंबर कब होगा, या तो हमारा ये ये टर्मिनेटिंग हो, टर्मिनेट कब करेगा, जब डिनोमिनेटर में जो भी नंबर होगा उसका फैक्टर टू और फाइव के फॉर्म का हो। नॉन टर्मिनेटिंग है तब भी वो रेशनल होगा, लेकिन कब, जब रिपीटिंग हो। कैसे बच्चों, जैसे आप अभी ये वन बाय थ्री है और थ्री से वन को डिवाइड करोगे, देखोगे ज़ीरो पॉइंट थ्री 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 ऐसे ही चला जाता है। देखते हो कि इसमें ज़ीरो रिमाइंडर मिलता ही नहीं है, तो इसी को तो नॉन टर्मिनेटिंग कहते हैं। और पर्टिकुलर डिजिट रिपीट हो रहा है, हम्म, तो इसी को हम लोग कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग या रिकरिंग डेसिमल भी कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे केस में भी ये रेशनल होगा। अब अगर ऐसा हो कि नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन रिपीटिंग है, तब निश्चित रूप से वो इरेशनल होगा, ठीक है। तो इतनी बात आप समझ गए। चलो अगले थ्योरम देखते हैं, क्या थ्योरम 1.6 यहाँ पे दिया है बच्चों, X, let x is equal to p by q be a rational number such that the prime factorization A of q is of the form 2 to power m into 5 to power n, where m n are non-negative integers, then x has a decimal expansion which terminates. बिल्कुल 1.5 की बात ही उसी को इसने घुमा के कह दिया, ठीक है। कह रहा है कि अगर x is equal to p by q कोई rational numbers है इस तरह से कि ये जो q है ये 2 to power m into five to power n type का होगा, तो ये जो x होगा इसको हम क्या कहेंगे, ये ऐसा डेसिमल एक्सपेंशन होगा जो टर्मिनेट कर रहा है, ठीक है। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, उसी तरह का स्टेटमेंट है, आप समझ लिए होंगे। चलिए थ्योरम 1.7 क्या है, कहता है let x is equal to p by q be a rational number such that the prime factorization of q is not of the form 2 to power m 5 to power n where m n are non-negative, then x has a decimal expansion which is non-terminating repeating recurring. सीधी सी बात है कि अगर p by q के फॉर्म का है, हम्म, और ये rational numbers है, ये क्या है, p by q तो है, और बच्चों ये क्या है, rational numbers है, ठीक है। तो और ये जो q है इसका factor 2 to power m into five to power n type का नहीं है, तब क्या होगा, तब निश्चित रूप से ये नॉन टर्मिनेटिंग तो होगा, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग ज़रूर होगा। आप कहोगे ये कैसे, क्योंकि अगर रिपीटिंग ना होता तो वो रेशनल हो ही नहीं सकता था। अभी तो आपको ऊपर बताया ना मैंने, कहाँ पे, चलो देख लेता हूँ कहाँ पे, हम्म, यहाँ पे, ठीक है, देख रहे हो, यहाँ पे बताया कि अगर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग है तभी वो रेशनल होगा। तो अगर कोई x is equal to p by q है और वो rational numbers है इस तरह से कि q का form p by two to power m five to power n type का नहीं है, तो निश्चित रूप से वो क्या है बच्चों, नॉन टर्मिनेटिंग है बट रिपीटिंग है, ठीक है। तो बड़ी छोटी सी कहानी है, आई होप आप अच्छे से समझ लिए होंगे। चलो एक्सरसाइज 1.4 पे आ जाते हैं, ठीक है। ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, क्या लिखा हुआ है, without actually performing long division state whether the following rational numbers will have a terminating decimal expansions or non-terminating repeating decimal expansion। ठीक है, कह रहा है यहाँ पे कुछ पार्ट्स दिए हैं, आप देख रहे हैं ना, 10 पार्ट्स दिए हुए हैं। बोल रहा है कि without actually performing long division means आपको भाई एक तो तरीका अभी जैसे मैंने बताया था कि भाई आप क्या कर रहे हो, उसको डिवाइड कर रहे हो, रिमाइंडर 0 आ गया तो टर्मिनेट है। अब अगर 0 आ ही नहीं रहा, बढ़ता ही बढ़ता ही चला जा रहा है तो नॉन टर्मिनेटिंग है। पर इसने क्या कहा, इसने कहा कि आपको लॉन्ग डिवीजन नहीं करना, हम आपका डिवीजन नहीं देखेंगे, ठीक है। फिर क्या करना है, आपको बताना है बिना लॉन्ग डिवीजन किए कि ये जो है rational numbers ये टर्मिनेटिंग है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है। अब बच्चों अगर रेशनल नंबर है ना तो नॉन टर्मिनेटिंग है तो रिपीटिंग ज़रूर होगा ना, नहीं तो रेशनल ही नहीं हो सकता। तो बहुत आसान है, बिल्कुल ध्यान से समझना। सबसे पहले इसका मैं फर्स्ट पार्ट लेता हूँ, ठीक है। ओके, फर्स्ट पार्ट क्या है यहाँ पे बच्चों, thirteen upon three one two five है ना। तो ये पी बाई क्यू टाइप का हो गया, क्यू के प्लेस पे यही है ना। तो ये जो थ्री वन टू फाइव है, हम इसका क्या करेंगे, फैक्टर निकालेंगे। फैक्टर करना तो आता ही होगा। अब कोई भी नंबर है उसका लास्ट डिजिट ज़ीरो या फाइव होता है तो हमेशा वो फाइव से डिविजिबल होता है। So we need to use here five. Five six जा थर्टी, वन बचेगा ट्वेल्व हो जाएगा, तो फाइव टू जा टेन, फिर टू बचेगा ट्वेंटी फाइव, यानी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से इसे कट किया, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर से फाइव से कट रहा है, सो देयर इज ट्वेंटी फाइव. हम्म, और फिर फाइव से कटा तो फाइव एंड अगेन फाइव से कटा तो वन, ठीक है। अब आप देखो ज़रा यहाँ पे ध्यान से, हम्म, ये देखो, अब यहाँ पे जो आपने थ्री वन टू फाइव का फैक्टर निकाला है वो फाइव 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 कितनी बार फाइव है, पाँच बार, यानी five to power five type का है। हम्म, तो क्या मैं इसे five to power five into two to power zero लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। क्यों? किसी भी नंबर का अगर पावर ज़ीरो है तो वैल्यू हमेशा वन होती है, और वन का हम किसी के साथ भी मल्टीप्लाई कर दें वही नंबर आता है। सो बच्चों definitely it is of the form two to power five m into five to power n, so it is terminating. ठीक है, आई बात समझ में कि नहीं? ये क्या हो गया, टर्मिनेटिंग हो गया। ठीक है, अब देखो एक बार फिर से समझ लो ओवरऑल करना क्या है आपको। बहुत आसान है बच्चों, ऐसे आपको जब बोलेगा कि बिना लॉन्ग डिवीजन के आपको करना है तो आप क्या करोगे, सिर्फ उसका डिनोमिनेटर देखोगे और डिनोमिनेटर का फैक्टर करोगे, कोई भी नंबर दिया हो, ठीक है, व्हाटएवर। फिर क्या करोगे, जब आप सारे फैक्टर कर लोगे, चेक करना क्या वो इसके फॉर्म का है, two to power m into five to power n type का। इसके पहले मैं बता चुका हूँ two to power m into five to power n का क्या मतलब है कि वो या तो टू के मल्टीपल में बजा रहा है या तो फाइव के या फिर दोनों के, इन दोनों के सिवा कोई भी और नंबर नहीं होने चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा है तो वो टर्मिनेटिंग है और ऐसा नहीं होगा तो नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग हो जाएगा, ठीक है। चलो इसका एक पार्ट और ले लेते हैं हम। अ, चलो सेकंड पार्ट तो बहुत छोटा सा है, टू टू पावर थ्री बनेगा वैसा ही है। अ, ठीक है, सिक्स पार्ट देखते हैं इसका। अब सिक्स पार्ट में क्या है बच्चों, यहाँ पे twenty three upon two cube into five square, ठीक है, है ना। अब आप ज़रा यहाँ देखो, यहाँ क्या फैक्टर करने की ज़रूरत है क्या? बिल्कुल नहीं है। यहाँ तो ऑलरेडी इन्होंने हमें फैक्टर करके दे दिया है, सो हमें कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे फैक्टर करने की। ये already two to power m into five to power n type का है, यहाँ पे लिख देंगे, क्या लिखेंगे, since denominator has factor of the form 2 to power m into 5 to power n, so it is terminating, ठीक है, ये क्या है, टर्मिनेटिंग है। आ गई बात समझ में, बस इतना सा। अब अगर ऐसा केस कोई हो कि इनके अलावा कुछ आ रहा है तो वो टर्मिनेटिंग नहीं है, दैट्स इट मीन्स वो नॉन टर्मिनेटिंग है। हम्म, चलो एक एग्जांपल ऐसा भी ले लेते हैं हम, आ, इसी का फिफ्थ पार्ट ले लेते हैं। फिफ्थ पार्ट में क्या है, twenty nine upon three four three, ठीक है। तो थ्री फोर थ्री का आप क्या करोगे, फैक्टर करोगे, सेवन से कट रहा है, सेवन फोर जो ट्वेंटी एट, सेवन नाइन जो सिक्सटी थ्री, फिर सेवन से कटा, फिर यहाँ पे सेवन आया, मीन्स थ्री फोर थ्री का जो फैक्टर आया है स्टूडेंट्स क्या आया है, seven into seven into seven, ठीक है। ये क्या है, सेवन टू पावर थ्री, तो यहाँ लिख देंगे since denominator is not of the form two to power m into five to power n, so it is non terminating repeating. By the way यहाँ रिपीटिंग का कोई केस ना होता, लेकिन रेशनल उसने कह दिया है तो निश्चित रूप से अगर नॉन टर्मिनेटिंग है तो रिपीटिंग जरूर होगा, ठीक है। तो बाकी पार्ट आप लोग कर लोगे ना इस क्वेश्चन के, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है write down the decimal expansion of those rational numbers in question one, questions above which have terminating decimal expansion. इसने कहा है कि ऊपर के क्वेश्चन में आप उसका डेसिमल एक्सपेंशन लिखो, किसका, जो टर्मिनेटिंग थे, समझ रहे हो, केवल उन्हीं के लिखना है जो टर्मिनेटिंग थे। तो अब जैसे पहला पार्ट हमारा टर्मिनेटिंग आया था, चलो हम पहला पार्ट ऐसे ले लेते हैं। अब डेसिमल एक्सपेंशन कैसे लिखोगे बच्चों, आपके पास दो तरीका है। यहाँ तो लॉन्ग डिवीजन इसने मना किया नहीं है, तो आप या तो थ्री वन टू फाइव से थर्टीन को डिवाइड कर दो तब भी आ जाएगा, या फिर ऐसा नहीं करना चाहते तो अभी आपने फैक्टर निकाला था ना थ्री वन टू फाइव का, तो उसी फैक्टर का आप यूज़ करोगे। किस तरह से, अभी आपने जब ऊपर निकाला था तो ये आया था फाइव टू पावर फाइव आया था, ठीक है। अब आपको मालूम है, आप छोटी क्लास से पढ़ते हो, किसी नंबर को अगर हम टेन से डिवाइड करते हैं तो वन डिजिट बाद डेसिमल लग जाता है, हंड्रेड से तो टू, थाउजेंड से तो थ्री, इसी तरह होता है ना। तो हम क्या करेंगे, इसे टेन टाइप का बना देंगे। अब अब जैसे यहाँ फाइव टू पावर फाइव है तो टू तो है नहीं, तो नहीं है तो हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें। भाई किसी भी फ्रैक्शन में अगर सेम नंबर से हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं तो कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना। तो क्या हो जाएगा, थर्टीन इंटू थर्टी टू, भाई टू टू पावर फाइव कितना आएगा, थर्टी टू ही आएगा। और ये बच्चों क्या है, ये इस टाइप का है। देखिए एक होता है rule, A to power M into B to power M can be written as A B to whole power M. ठीक है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, five into two whole power five. ठीक है, अब मल्टीप्लाई कर लो आप, फोर हंड्रेड सिक्सटीन आएगा ऊपर और नीचे टेन टू पावर फाइव है, इसका मतलब डेसिमल यहाँ से फाइव प्लेस आगे जाएगा। ठीक है, तो थ्री डिजिट तो यहीं पे है, टू ज़ीरो आप बढ़ा लोगे। ठीक है, ऐसे ये आ गया। भाई फोर हंड्रेड सिक्सटीन ऑलरेडी थ्री प्लेस थे, हमें दो प्लेस और चाहिए थे क्योंकि यहाँ पा, पा, पावर फाइव है, सो टू ज़ीरो लगा के हमने यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। यही हमारा हो गया डेसिमल एक्सपेंशन। ठीक है, अब मान लो कोई ऐसा पार्ट हो कि जहाँ पे टू और फाइव दोनों हैं और दोनों की पावर सेम है, तो फिर कुछ भी हमें मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, चलो एक पार्ट और लेके समझते हैं, इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सेकंड पार्ट इसका क्या था, seventeen by eight, seventeen by eight, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, seventeen upon two two power three. अब इस बार फाइव नहीं है इसके पास, तो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री पावर है ना, यानी कि फाइव टू पावर थ्री से हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसा पहले भी बताया, किसी भी फ्रैक्शन में सेम नंबर से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं या डिवाइड करते हैं ऊपर नीचे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये seventeen into one twenty five हो जाएगा और इसको पिछले क्वेश्चन की तरह हम टेन टू पावर थ्री लिख देंगे, ठीक है। अब सेवनटीन का वन ट्वेंटी फाइव में मल्टीप्लाई कर लें, ठीक है, two one two five upon ten to power three, ठीक है। अब डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, थ्री है यहाँ पे पावर, तो थ्री प्लेस बाद डेसिमल, यानी कि यहाँ पे लगना चाहिए टू पॉइंट वन टू फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो इसी तरह से बच्चों बाकी क्वेश्चन भी आप, लेकिन ध्यान रहे क्वेश्चन ऊपर वाले क्वेश्चन के केवल आप वही पार्ट यहाँ अटेम्प्ट करोगे जो टर्मिनेटिंग आए थे, नॉन टर्मिनेटिंग वालों को टच करने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, question number three. Question number three क्या है, the following real numbers have decimal expansions as given below. In each case decide whether they are rational and of the uh, form uh, p by q. What can you say about the prime factor of q? ठीक है, अब देखिए सबसे uh, इसमें तीन पार्ट दिए हुए हैं बच्चों। तो हम पहले पार्ट की अगर हम बात करें तो आप पहले पार्ट में देख रहे हैं क्या है, forty three point one two three four five six seven eight nine. मैंने अभी आपको जस्ट पिछले क्वेश्चंस में बताया था कि रेशनल कब होता है, जब वो टर्मिनेट करें। तो आप देखो ज़रा इस नंबर में यहाँ पे नाइन पे ख़त्म हो जा रहा है, कहीं भी डैश नहीं लगा है, हाँ, बार नहीं लगा है, कॉमा और वो डॉट नहीं लगा है, इसका मतलब कि आगे कोई डिजिट नहीं आया इसके, इसका मतलब यहाँ पे वो फ्रैक्शन ख़त्म हो गया होगा। अब ये जब टर्मिनेटिंग है, अब अगर टर्मिनेटिंग है तो नो डाउट ये क्या है, रेशनल नंबर है, ठीक है। तो यही तो पूछा है ना कि रेशनल है कि नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, रेशनल है। ये भी पूछा है कि व्हाट अबाउट क्यू, क्यू के बारे में आप क्या कहोगे, तो भाई जो रेशनल है उसका क्यू निश्चित रूप से two to power m into five to power n type का होता है, ठीक है। तो चलिए फटाफट सेकंड पार्ट भी देख लेते हैं इसका। सेकंड पार्ट में क्या है, zero point one two zero one two zero zero one and One two zero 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 one one two, ऐसे इसी तरह से है, ठीक है। फिर उसके बाद भी ज़ीरो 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 ये है। तो बच्चों देखो ज़रा आप ध्यान से, ये क्या टर्मिनेट कर रहा है, डैश भी लगा हुआ है ऐसे, ठीक है। डैश लगा होने का आगे डॉटेड लगे होने का मतलब ये होता है बच्चों कि वो टर्मिनेट नहीं कर रहा है, यानी नॉन टर्मिनेटिंग है। अब अगर वो नॉन टर्मिनेटिंग है तो रेशनल होने का एक ही केस है कि जब वो रिपीटिंग हो, लेकिन रिपीट कहाँ हो रहा है? आप ऐसे नहीं देख सकते कि यहाँ भी वन टू है, यहाँ भी वन टू, यहाँ भी वन टू, उसकी पोजीशन भी देखोगे। अब देखो वन टू ज़ीरो, अब यहाँ वन टू डबल ज़ीरो हो गया, यहाँ पे ट्रिपल ज़ीरो हो गया, यहाँ पे फोर ज़ीरो हो गया, ठीक है। कोई भी पर्टिकुलर पोजीशन रिपीट नहीं कर रही है, इसलिए ये इरेशनल है, ठीक है। रिपीट नहीं कर रही है मतलब नॉन रिपीटिंग है, तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, तो ये क्या है, इरेशनल है, रेशनल नहीं है, ठीक है। थर्ड पार्ट तो बिल्कुल सिंपल है बच्चों, वहाँ पे आप देख ही रहे हैं क्या लिखा हुआ है, forty three point one two three four five six seven eight nine, उसके ऊपर ऐसे बार लगा हुआ। इस बार लगे होने का मतलब यह है कि ये पर्टिकुलर डिजिट जो हैं ये रिपीट कर रहे हैं। अब रिपीट कर रहे हैं तो निश्चित रूप से वो क्या होगा, रेशनल ही होगा, ठीक है। तो बच्चों इस हिसाब से आपका चैप्टर वन आज यहीं पे ख़त्म हुआ। आप लोग बढ़िया से अपनी तैयारी करिए। अगर पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो उनके भी लिंक दे दिए गए, उन्हें ज़रूर जा कर के देख लें। कोई भी डाउट है तो ज़रूर बताएं, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपकी बेहतरीन मैथ की तैयारी होती रहे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.